प्रेंड्स मुलतानी मिट्टी के बारे में तो आप लोगों ने सुना ही होगा कई सालों से मुलतानी मिट्टी हमारे बालों के लिए और हमारे स्किन के लिए बहुत बेनिफिशल रही है अगर आप इसका सही तरीकिये से यूस करते हैं तो यह आपके स्किन के लिए एक परिफेक्ट रेमीडि होती है जो आपके स्किन के हर एक प्रॉब्लम से को डिमो करती है ये आपकी uneven skin हो या आपकी skin पर जूरियां हो या आपकी skin डलने सो गई हो तो ये सारी problem से चुटकारा दिलाती है साथ ही ये आपके under eye dark circle हुए या फिर कोई भी dark sports हुए सब को हाइट करने में बहुत useful थाबित हुई है मुलतानी मिट्टी आपकी skin को hydrate रखती है साथ ही साथ आपके skin के आपके face के open pores को भी lock करती है जिससे आपके skin पर extra oil नहीं होता है और extra oil ना होने की वज़े से आपके skin पर होने वाले एकने pimples सब हाइड हो जाते हैं तो फ्रेंड्स चलिए बताती हूं में कि इसे कैसे आपको यूज करना है कैसे इसको अपने skin पर apply करना है सबसे पहले आप ले लेजिए half table spoon मुलतानी मिट्टी आप यहां पर natural मुलतानी मिट्टी या जो मुलतानी मिट्टी स्टोन आता है उसे लाकर घर पर पीश सकते हैं या फिर herbal का मुलतानी मिट्टी powder ही यूज करें बजारी जो packet आते है उसमें मिलावट होती है उसमें आप यूज करें हाप lemon juice आप यहाँ पर किसी काँज की या प्लास्टिक की बाउल में ही ये पेस्ट बनाए Otherwise आप इस्टिल का है किसी और बर्तन में ये पेस्ट न बनाए दोनों को अच्छे से mix कर ले गैस lemon में vitamin C होता है ये आपको bleaching property देता है है आपकी skyn पर ब्राउन करता है, यह आपकी skyn को ब्राइटन करता हैं, स लेमन में बहुत सारी अच्छी प्रोपर्टेज माँ क्यों इसा जो हिस अपकी skyn कोस आप भी मुल्ता निमिटे यूज कर रहे हैं तो आप उस में लेमन जरूर एड़ कीजिएगा दोनों चीजों को अच्छे से मिला लेना है अब थर्ड इंग्रिडियेंट जो है वह रोज वाटर रोज वाटर से ही हमें अपना पेस्ट बनाना है बना के तयार करना है रोज वाटर गैज हमारे फेज़ को एक अच्छा सा पिंक सा ग्लो दिदे करना है कि अफो sic बनाना है ना हमारा पेस्ट ज्यादा थिक होना चाहिए न ज्यादा पतला होना चाहिए अच्छा सा पेस्ट हमें बना कर तैयार करना है अगर अगर आप मुल्तानी मिट्टी में यह चिज़े मिला कर अगर यह फेस पेस पर लगाएंगे तो आप будут जा से अप्लाय करना है यह मैं बताती हूं आपको यहां पर आपको अपना फेस अच्छे से वाश कर लेना है अगर आपके पास फेस पेक ब्रश है या फिर अपने फिंगर से आप अपने पूरे फेस पर अच्छे से यह पेक अप्लाय करें गाई यहां पर आपको बात ना बात कर यहां पर हमारी स्कीन लूज भी हो जाती है पेक सुखने के बाद तो जब तक पेक सुख न जाये वोश न कर ले तब तक आप बात ना करें अच्छे से पूरे फेस पर आपको यह फेस पेक अप्लाइ करना है याद रहे आप अपने आइस के ऊपर आइस वोगेट पर यह पेक होती है जिससे हमारी स्कीन में खीचाव आएगा इसलिए मैं बस यहीं तक अप्लाइ करना है जितनी क्वाइंटिटी में मैंने अपने फेस पेक बनाकर रेडी किया है उतनी क्वाइंटिटी में अगर आप लेंगे तो वह अपने फेस के लिए इनफ होगा और साथी साथ आ एक एरिया भी कवर हो जाएगा अगर आप ज्यादा बनाना चाहे तो अज्यू विश बट मैंने जो क्वाइंटिटी लिए आप उसी क्वाइंटिटी में फेस पेक बनाकर रेडी करें आप चाहें तो अगर आपको अपने स्कीन स्मूथ सॉफ्ट बनानी ज्यादा तो आप इसमें हनी का यूज भी कर सकते हैं आप इसमें वन फॉर्ट टेबल स्पून हनी एड़ कर सकते हैं इस वीडियो पूरा देखिएगा और जिस तरीके से मैंने ये पैस बनाया है जिस तरीके से लगाया है जो टिप्स मैंने आपको दिये हैं अगर आप उसी तरीके से ये सार प्रोसेस करते हैं तो आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा एक हफ़ते में आपको तीन बार यूज करना है आपको 100% रिजल्ट देखने को मिलेगा अच्छे से पेक अप्लाय हो चुका है हमें यहां पर बात नहीं करनी है बस हमें इसे 10-15 मेट तक ड्राय होने के लिए र स्मूथ लग रही है गाइस ग्लो भी दिख रहा है आपको दिख रहा है कि नहीं बट मुझे फरक लग रहा है तो मैं यह कहूंगे कि आप हफते में दो से तीन बार इसे जरूर यूज कीजिएगा आपको डेफिनेटली फरक दिखेगा अब आपको कुछ मॉस्चराइजर लेकर अपने फेस पर लगाना है ताकि आपको आपकी स्किन ड्राइन ना लगे जादा आपके पास मॉस्चराइजर नहीं है तो आप यहां पर कोकोनट ओयल बे अपलाई कर सकते हैं या फिर कॉल्ड क्रिम जो भी आप लगाते हैं वो अपने फेस पर अपलाई कर ले अग तो गाइस मिलते हैं एक लिए वीडियो में तब तक के लिए वीडियो पूरा लाज तक देखिएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और मेरे वीडियो पर पहली बार है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइक